हेलो दर्शकों, मैं Dr.M.P.Mandal, सहायक प्राध्यापक सह कन्या वैज्ञानिक, बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर में पदस्थापित हूँ। मैं आज grow bag कहाँ से ख़रीदना है उसके बारे में पूरी जानकारी देना चाह रहा हूँ, जिससे कि आपको grow bag से ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो, बार बार grow bags बदलना नहीं पड़े। तो grow bags में आप क्या करें कि grow bags H D P E material का बना हुआ होता है, जो कि हर कंपनी के पास रहता है। लेकिन grow bags में क्या होता है, उसमें कमी क्या होती है उसके बारे में बताना चाह रहा हूँ। तो grow bags पहले तो यूवी प्रोटेक्टेड होता है, और grow bag में आपको ध्यान देना है कि जैसे यहाँ पर जो आपका है, यहाँ पर जैसे छिद्र है, इसको ध्यान से आप लोग grow bag परचेज करने के समय ध्यान देना होगा कि ये देखिए क्या होता है कि जो grow bag लो क्वालिटी का होता है उसका जो ये जो छिद्र होता है ये यहाँ एक इंच ऊपर रहता है यहाँ। अब देखिए एक इंच ऊपर रहने से क्या आपको मतलब कि घटा होगा कि प्लांट जब इसके बीच में लगा रहेगा, रूट तो नीचे तक जाएगी, तो अब वो पानी में चला जाएगा, वहाँ पर काफ़ी नमी रहेगा, तो क्या होगा वो पानी में जैसे ही रूट मतलब कि जाएगा उसका ग्रोथ रुक जाएगा। तो इस पर ध्यान दें कि छिद्र यहाँ निचली सतह से सटा हुआ रहे। दूसरा क्या कि अब देखिए आप ये जो स्टिचिंग है या स्टिचिंग है तो इस पर ध्यान दें, ये डबल स्टिचिंग होना चाहिए। अब आप लगा दिए आम का, अमरूद का लगा दिए, और क्या हुआ कि स्टिचिंग आपका स्टिचिंग बीच में ही एक साल दो साल के बाद स्टिचिंग ख़त्म हो जाएगा, तो आपका आम का जो पौधा आप लगाए हुए हैं इस grow bag में वो सदा के लिए बेकार हो जाएगा। तो इस पर दीजिए, और हमेशा ध्यान रहे कि ये जो धागा जो उसमें लगा हुआ है हाई क्वालिटी का होना चाहिए। और तीसरा क्या है कि हमेशा को हमेशा जब भी grow bag खरीदें आप तो हमेशा ये बीडिंग पाइप लगा हुआ होना चाहिए निचली सतह में चारों तरफ, और ऊपर में भी लगा होना चाहिए बीडिंग पाइप। ये जो यहाँ पर भी बीडिंग पाइप लगा हुआ है। तो ये सब ध्यान में अगर रखते हैं तो क्या होगा, आपको एक grow bag से काफ़ी इनकम होगी। हमेशा हाई क्वालिटी का grow bag खरीदें। हाई क्वालिटी का grow bag खरीदने से क्या होगा, हाई हाई प्राइस तो लगेगा, लेकिन आपका इसका जो टिकाऊ होगा ये काफ़ी अधिक दिन तक होगा। 12 से 15 साल आपका मतलब कि एक जगह अगर grow bag को अस्थिर करके ड्रेन सेल मेट पर अगर आप अस्थिर करके रख देंगे तो कम से कम 12 से 15 साल आपका कुछ नहीं हो, होगा। और लेकिन वही चीज़ लो क्वालिटी का आप लेंगे तो क्या होगा, सस्ता मिलेगा, हाई क्वालिटी grow bag से आधा दाम पर मिलेगा, लेकिन उसका लाइफ बहुत कम होगा, ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच साल। पाँच साल में आप कुछ नहीं भी करेंगे, उसको इधर से उधर नहीं भी करेंगे तो उसको सिलाई अपने आप ये सड़ जाएगा और ये अलग हो, होना शुरू हो जाएगा। तो इस पर आप किसान भाइयों, दर्शकों, आप लोग इस बात, मेरी बात को थोड़ा सा समझने का कोशिश करेंगे तो जो कि grow bag में आप खेती करेंगे तो आपका इंटरेस्ट काफ़ी बढ़ते चला जाएगा। और बार बार अगर आप दो साल चार साल में अगर बदलना पड़ेगा तो आपको लगेगा कि नहीं बहुत महंगा पड़ रहा है, तो आप खुद नहीं लगाएंगे। इसलिए हमेशा हाई क्वालिटी का, हाई क्वालिटी हाई प्राइस का grow bag आप परचेज करें तो आपको काफ़ी बेनिफिट होगी। अब देखिए तो अब देखिए इसमें grow bag में जो है राउंड grow bag में करीब उनतीस प्रकार का grow bag इसमें लगे होता है। सिक्स बाय सिक्स से लेकर छत्तीस बाय छत्तीस, छत्तीस बाय छत्तीस में तीन फीट डायमीटर और तीन फीट ऊंचाई, तो इतना होता है। छः फीट में हाफ मतलब कि छः इंच डायमीटर और छः इंच ऊंचाई, तो छः बाय छः से मतलब कि जो भी आपको लगाना है उनतीस तरह का मतलब कि grow bag इसमें मतलब कि उपलब्ध है। जो भी लगाना है तो आप उसका सिलेक्शन मतलब कि करें, या नहीं तो आप मतलब कि ये जो है आप मतलब कि हमेशा मतलब कि एक मोबाइल नंबर आप बता देते हैं, seven eight seven zero five six nine zero eight four पर आप संपर्क करें कि हमको ये सब प्लांट लगाना है, जैसे भिंडी का पौधा लगाना है तो आप इस मोबाइल नंबर पर संपर्क करके तो आपको सारी कैसे इसमें grow bag में आपको वर्मी कंपोस्ट, मिट्टी, नीम की खल्ली, सरसों की खल्ली कैसे डालना है, कैसे इसमें लगाना है, पौधा लगाना है, कैसे पौधा तैयार करना है, सारी जानकारी आपको जो दिए गए मोबाइल नंबर पर आपको मिलेगी।
तो आप हमेशा ध्यान रखें कि grow bag में जब भी करें तो एक बार पूंजी लगाएं, थोड़ा सा ज़्यादा पैसा लगेगा हाई क्वालिटी में, लेकिन आपको उससे काफ़ी बेनिफिट होगा। और इसकी, इसमें खेती करने से क्या फ़ायदा हुआ, नो आपको प्लांट में इंसेक्टिसाइड डालना है, नो पेस्टिसाइड डालना है। ये ऐसे ही मतलब कि बिना मतलब कि बिना दवाई वगैरह का यूज किए ही आपको काफ़ी फलन होगा, बहुत मतलब कि फूल बहुत कम गिरेगा और ज़्यादा से ज़्यादा फल आएगा। तो किसान भाइयों, आपने मेरी वीडियो को बहुत अच्छी अच्छा से सुना है, तो इसके लिए मैं आप लोगों को बधाई देता हूँ। धन्यवाद।